दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Windows 11 कंप्यूटर में invisible folder बनाने का तरीका बताऊंगा। तो चलते हैं गाइस, हम अपने कंप्यूटर पे विंडोज़ की प्रेस करके कैरेक्टर मैप खोल लेंगे इस टाइप से, और यहाँ से गाइस इसको ओपन कर लेंगे। दोस्तों, यहाँ सामने आपको एक ब्लैंक कैरेक्टर मिल जाता है, आपको यहाँ से इसे सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से इसको कॉपी कर लेना है और कैरेक्टर मैप को यहाँ से बंद कर देना है। कैरेक्टर मैप को यहाँ से बंद करने के बाद में गाइस आपको डेस्कटॉप पे जाना है, राइट क्लिक करना है, न्यू करना है और एक फोल्डर बना देना है। जो कैरेक्टर मैप से कैरेक्टर कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद में गाइस हम इस फोल्डर के आइकन को कस्टमाइज़ करेंगे। तो इस फोल्डर के आइकन के ऊपर राइट क्लिक करना है, इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाना है। गाइस आपको कस्टमाइज टैब में जाना है। कस्टमाइज टैब में जाने के बाद में आपको यहाँ पे चेंज आइकन का एक ऑप्शन मिलेगा, इस चेंज आइकन पे क्लिक करना है। आपको यहाँ पे स्क्रॉलिंग करनी है और गाइस थोड़ा सा ही स्क्रॉल करने पर लॉक के बगल वाला जो है ये ये ब्लैंक है, हमने इसको सेलेक्ट कर लिया है, ओके पर क्लिक किया है, अप्लाई करके ओके कर दिया है। आप देख सकते हैं कि मेरी स्क्रीन पे जो फोल्डर था वो इनविजिबल हो चुका है। आप जब अपने माउस से इसको सेलेक्ट करेंगे तो वो invisible folder हाईलाइट हो जाएगा। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। आपका अपना दोस्त अनुराग पांडे।